नमस्कार दोस्तों, आइए शुरू करते हैं कटहल की सब्जी बनाना। तो न केवल ये स्वाद बल्कि गुणों से भरपूर रहती है और वो कहते हैं ना, ये चिकन और मटन का मुकाबला भी करती है और वाकई ये बात ठीक भी है। तो देखिए, आइए जल्दी से शुरू करते हैं। बहुत ही स्वादिष्ट बनती है, बच्चों से लेकर बड़ों को बहुत पसंद आती है। आप इस तरीके से बनाइएगा तो सभी आपकी तारीफ़ किए बिना ना रह सकेंगे। तो ये कटहल के टुकड़े थे, मैं हल्का सा हाथों पर सरसों का तेल लगा रहा हूँ। आप चाहें तो घी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं ताकि हाथों पे ये चिपके ना। इसके बाद मैं निकाल रहा हूँ बीज इनके। आप चाहें तो बीज ना निकालें, लेकिन निकालें तो सब्जी हमारी जल्दी बन जाती है। मैं बीज निकाल रहा हूँ। उसके बाद पानी से मैं इनको धो लूँगा ताकि कोई मिट्टी का कण वगैरह हो तो वह अलग हो जाए। उसके बाद मैं ले रहा हूँ कुकर, इसमें डालूंगा मैं कटहल के टुकड़े, काफ़ी मात्रा में पानी, यानी हमारी कटहल जो है वह अच्छी तरह से डूब जाए। लगभग कटहल जितनी है उसके 1 इंच ऊपर हो पानी। उसमें डाल रहा हूँ फिर मैं थोड़ी सी हल्दी, नमक, नींबू का रस, दालचीनी और ये ली है मैंने बड़ी इलायची, जिसे काली इलायची भी बोलते हैं, ये ज़रूर डालें, खुशबू में 4 चांद लग जाते हैं। उसके बाद ढककर हम 2 से 3 सीटी लगाएंगे। ये मैंने 3 सीटी लगाई है ताकि सब्जी हमारी जल्दी बन जाए। उसके बाद ढक देते हैं, गैस ऑफ कर दें, वाष्प अपने आप ने निकलने दें। उसके बाद देखते हैं, रंग भी कटहल का थोड़ा ब्राउन हो चुका है। प्रेस करके देख लेते हैं। हाँ, लगभग 40 से 50% तक ये गल चुकी है। उसके बाद हम निकाल लेते हैं इन्हें अलग बर्तन में। कोई कपड़ा रख लें या नैपकिन वगैरह, जो भी इजीली अवेलेबल हो, ताकि जो बाहर का पानी है लगा हुआ वह सूख जाए। कुछ इस तरह देखने में कितनी अच्छी लग रही है। ये खड़े मसाले लिए मैंने, लाल मिर्च, तेज़पत्ता, जीरा, काली मिर्च, लौंग, हरी मिर्च वगैरह।
उसके बाद मैं कढ़ाई ले रहा हूँ, उसमें तेल डालूंगा। दोस्तों, सामग्री की डिटेल देखना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइएगा। तेल गर्म हो चुका है। उसके बाद ध्यान से हम ये कटहल के टुकड़े डालेंगे। चिटकने का डर होता है तो आप प्लीज़ सावधानी बरतें। गैस का वॉल्यूम मैंने थोड़ा सा तेज कर दिया है, बाद में हम मीडियम कर देंगे। टुकड़ों को हम पलटते रहेंगे ताकि चारों तरफ से अच्छी तरह से ये फ्राई हो जाए। इस तरह से आप ज़रूर बनाइएगा, बहुत ही लाजवाब बनती है दोस्तों। ये देखिए, लाइट ब्राउन कलर हो चुका है इनका। उसके बाद देखते हैं, अलग प्लेट में इनको निकाल लेते हैं। कोई सूती कपड़ा वगैरह, नैपकिन वगैरह आप कुछ भी रख लें ताकि तेल थोड़ा जो फालतू है वह अलग हो जाए। इसके बाद थोड़ा सा तेल मैंने निकाल लिया, मुझे ज़्यादा लगा। तेल गर्म हो चुका है। उसके बाद डालेंगे इसमें खड़े मसाले जो आपको मैंने अभी पहले दिखाए थे, जो भी इजीली अवेलेबल हो आप वह डाल लें। 10 सेकंड बाद ही हम डाल देंगे इसमें बारीक कटी हुई सफ़ेद वाली प्याज। मैं सफ़ेद प्याज का इस्तेमाल कर रहा हूँ यहाँ पर। हल्का सा रंग बदल लेंगे। उसके बाद देखते हैं, ये डालते हैं सूखी हुई लाल मिर्च, थोड़ी सी तोड़ लें ताकि ये चटके नहीं। और साथ में मैं डाल रहा हूँ इसमें लहसुन की 2 गांठें। बाहर के छिलके मैंने इनके उतार लिए थे। हल्के हाथों से मिला देंगे। 1.5 से 2 मिनट बाद देखते हैं, हल्की हल्की गुलाबी रंग की होने लगी है ये। देखिए, देखने में बहुत अच्छी, खुशबू भी बहुत बढ़िया आ रही है। उसके बाद डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च। कश्मीरी लाल मिर्च का ही इस्तेमाल करें, तरी का रंग बहुत हसीन हो जाता है इसमें। देखिए, बहुत ही अच्छा देखने में। उसके बाद डालेंगे टमाटर की ग्रेवी। डिटेल तो आपने सामग्री की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख ही ली होगी। अच्छी तरह से मैश कर देंगे इनको। उसके बाद डालेंगे नमक स्वाद के अनुसार। दोस्तों ध्यान रहे, हमने नमक कटहल को उबालते समय भी डाला था, तो ये विशेष ध्यान रखें। फिर अच्छी तरह से इसको मैश कर देंगे।
थोड़ा सा पानी डालते हैं ताकि जो मसाले हैं वह अंदर तक हमारे पक जाएं और खुशबू बरकरार रहे। ढक के 2-3 मिनट तक देखते हैं क्या रिजल्ट आता है। 3 मिनट हो चुके हैं। हल्की आंच पर मैं पका रहा था। मिलाते हैं, देखिए रंग काफ़ी अच्छा हो चुका है इसका। थोड़ी बहुत कमी रह गई हो तो हम और मैश कर लेते हैं। इसके बाद डालेंगे हम इसमें मलाई। ये घर की मलाई है दोस्तों, मैंने बाहर की क्रीम नहीं ली है। घर की मलाई हो तो बहुत ही अच्छा। अच्छी तरह से मिला देंगे इसको। इतना मिलाएं कि पता ना लगे कि इसमें मलाई भी हमने डाली है। बस यम्मी होनी चाहिए हमारी सब्जी। तेल मसालों से अलग हो चुका है। तो अब हम डालते हैं इसमें कटहल। अच्छी तरह से इन्हें मिला देंगे ताकि मसाले जो हैं वह अच्छी तरह से कटहल के टुकड़ों पर लग जाएं। आप चावल, चपाती, नान, पराठे वगैरह किसी के साथ भी इसका सेवन कर सकते हैं। बहुत ही लाजवाब बनती है दोस्तों। उसके बाद हम उसी पानी का इस्तेमाल करेंगे जिसमें हमने शुरू में कटहल को उबाला था। दूसरा पानी इस्तेमाल ना करें। अच्छी तरह से मिला देंगे। आप पानी की मात्रा अगर ज़्यादा चाहें तो वह पानी उबाल कर डाल सकते हैं इसमें। अच्छी तरह मिलाने के बाद 4 से 5 मिनट तक मैं फिर पकाऊंगा इसको। देखते हैं, वाह, बहुत ही बढ़िया। इस स्टेज पर आकर हम डालेंगे इसमें चिकन मसाला। आप मटन मसाला भी डाल सकते हैं। दोस्तों आपको लग रहा होगा चिकन मसाला इसमें नॉन वेज वगैरह होगा, नहीं, ऐसे कुछ नहीं है। सिर्फ काफ़ी मात्रा में इसमें मसाले मिलाए जाते हैं तो इसको बोल ही देते हैं। देखते हैं। उसके बाद ये काली मिर्च, तेज पत्ता, उनको हम अलग कर सकते हैं क्योंकि इनका काम अब हो चुका है। ढककर फिर हम 2 से 3 मिनट तक गैस ऑफ कर कर हम इसे रख देंगे। उसके बाद देखते हैं, वाह, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही प्यारी खुशबू आ रही है। उसके बाद डालते हैं हम इसमें मेथी।
सूखे हुए पत्ते मैं डाल रहा हूँ इसमें, अच्छी तरह से मसल कर हम इसमें डाल देंगे। फिर 1 से 2 मिनट तक इसे ऐसे ही ढककर रख दें ताकि खुशबू जो है वह बरकरार रहे। और यह लीजिए हमारी कटहल की शानदार सब्जी तैयार। बिल्कुल आप इस तरीके से बनाएंगे तो सभी आपकी तारीफ़ करेंगे। देखिए, देखने में कितने सुंदर है तो खाने में क्या मज़ा आएगा। तो दोस्तों, आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट्स ज़रूर करना। मिलते हैं अगली रेसिपी में, तब तक अपना ध्यान रखें प्लीज़। Bye bye.